एक बहुत ही सुंदर लड़की थी। उसे पढ़ने लिखने का बिल्कुल भी शौक नहीं था। वह पढ़ाई लिखाई छोड़कर गांव में घूमने और जंगलों में घूमने ज्यादा पसंद करती थी।
Wow.
वह घर से स्कूल के लिए जाती थी, लेकिन वह रास्ते में ही कहीं ना कहीं रुक जाती थी। कभी जंगल में घूमने चली जाती थी, कभी पूरे गांव के चक्कर लगाती थी। ये देखकर उसके।
उसके घर वाले बहुत ही परेशान थे।
क्या आप भी इस तरीके की एनिमेशन स्टोरी वीडियो बनाना चाहते हो? ये जो आपने एनिमेशन स्टोरी वीडियो देखी है, इस स्टोरी के मैंने प्रॉम्प्ट जनरेट नहीं किए है। बिना प्रॉम्प्ट जनरेट किए हुए मैंने अपनी फुल स्टोरी की इमेजेस एक साथ जनरेट किए हैं। ना तो आपको इमेज जनरेट करने के लिए प्रॉम्प्ट को बार-बार कॉपी पेस्ट करना है, ना ही आपको अपनी स्टोरी की एक लाइन दो लाइन कॉपी करके पेस्ट करनी है इमेज जनरेट करने के लिए।
आप फुल
स्टोरी की इमेजेस बिल्कुल फ्री में जनरेट कर सकते हो एक ही क्लिक में। सो आइए सीखते हैं कैसे ये एनिमेशन स्टोरी वीडियो बनाएंगे। अगर आप भी चाहते हो इसी तरीके की एनिमेशन स्टोरी वीडियो बनाना, सो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और ध्यान से देखना है, अच्छे से सीखना है और समझना है। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं एक क्लिक में अपनी फुल स्टोरी की सभी इमेजेस कैसे जनरेट करेंगे और इस तरीके की फुल animation story video कैसे बनाएंगे अपने मोबाइल फ़ोन से। So let's start the video. इस तरीके की एनिमेशन स्टोरी वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होती है आपको एक स्टोरी। सो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ये स्टोरी क्रिएट की हुई है। आप चैट जीपीटी से ऐसी ही तमाम स्टोरी जनरेट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। सिर्फ आपको एक टाइटल लिखना है और आपकी स्टोरी क्रिएट होकर आ जाएगी बिल्कुल फ्री में। और यहाँ पर आपको लिखना है, स्टोरी लिखने के बाद write this story character name and description. जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करेंगे आपकी स्टोरी में जितने भी करेक्टर रहेंगे और उनका जो डिस्क्रिप्शन रहेगा वो लिखा हुआ आ जाएगा, यानी आपके करेक्टर की एज कितनी रहेगी और उसके बालों का कलर कैसा रहेगा, उसकी ड्रेस कैसी रहेगी, सभी कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ मिल जाएगा। सो यहाँ पर इस तरीके से आपको जो भी आपके पास स्टोरी है उसका आपको करेक्टर का नेम और डिस्क्रिप्शन लिखवा लेना है। उसके बाद आपको अपनी स्टोरी को कॉपी करना है। आपको ध्यान रखना है, आपको अपनी फुल स्टोरी को कॉपी करना है और अपने करेक्टर का नेम और डिस्क्रिप्शन यहाँ से इस तरीके से आपको इसे भी कॉपी कर लेना है। इसके बाद आपको आ जाना है Artflow एआई वेबसाइट पर। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हो।
देन इसे साइन अप करने के बाद आपको यहाँ पर वीडियो स्टूडियो वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है।
साइन अप करने के बाद स्टोरी स्टूडियो वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है।
यहाँ पर देन यहाँ पर आपको न्यू स्टोरी पर क्लिक करना है।
Then यहाँ।
सो, यहाँ पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे I have a story help me get a story two option है। सो, आपको I have a story पर क्लिक करना है क्योंकि हमारे पास स्टोरी है जो कि मैंने चैट जीपीटी से जनरेट की है। यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर योर पर्सनल चिल्ड्रंस के लिए आप स्टोरी क्रिएट कर रहे हो। सो चिल्ड्रंस स्टोरी मैंने सिलेक्ट किया हुआ है। देन यहाँ पर आपको अपने करेक्टर का इंट्रो और नेम यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है और यहाँ पर आपको स्टोरी को पेस्ट कर देना है। सो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारे जैसे दो आपके स्टोरी के करेक्टर है, दो हैं तो आप यहाँ पर ऐड अनदर पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर इस तरीके से अपने करेक्टर का नेम और डिस्क्रिप्शन यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद आपको क्रिएट दिस स्टोरी पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट योर फॉर्मेट, आपको फॉर्मेट सिलेक्ट कर लेनी है। सो यहाँ पर यूट्यूब का साइज़ मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ 16.9। सो यहाँ पर हम जैसे ही सिलेक्ट करेंगे देन यहाँ पर आपको select visual style of your story, आप अपनी स्टोरी के विजुअल जो है किस स्टाइल में रखना चाहते हैं। यहाँ पर 3D cartoon मैंने सिलेक्ट कर दिया है। देन कंटिन्यू टू करेक्टर पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक दो सेकंड वेट करना है। देन आपके करेक्टर यहाँ पर जनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टोरी करेक्टर्स यहाँ पर जोया और रानी, ये जो दो करेक्टर है हमारी स्टोरी के, ये इसकी मॉम है, देन ये लड़की है और यहाँ पर दो करेक्टर हमारे जनरेट होकर आ चुके हैं। देन यहाँ पर कंटिन्यू टू स्टोरी बोर्ड पर आपको क्लिक करना है। सो यहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे आपकी इमेजेस यहाँ पर जनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगी और आपकी फुल स्टोरी की इमेजेस यहाँ पर एक ही बार में जनरेट हो जाएंगी। बस आपको इतना ही प्रोसेस फॉलो करना है और आपको इसी तरीके से Artflow AI वेबसाइट से इमेजेस को जनरेट करा लेना है। आपको वीडियो को एक्सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करना है वरना आपके क्रेडिट कट हो जाएंगे। आपको एक साइन अप पर यहाँ पर 100 क्रेडिट मिलते हैं और इन 100 क्रेडिट में से अगर आप इतना प्रोसेस फॉलो करते हो तो आपका एक भी क्रेडिट कट नहीं होएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी फुल स्टोरी की इमेजेस एक साथ जनरेट होकर आ चुकी है। ना तो हमने इसमें प्रॉम्प्ट जनरेट किए हैं स्टोरी के और ना ही मैंने स्टोरी की दो तीन लाइंस कॉपी पेस्ट की है। सिर्फ यहाँ पर हमने फुल स्टोरी को पेस्ट किया था और फुल स्टोरी की सभी इमेजेस हमें एक साथ जनरेट होकर मिल चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो टू इमेज के ऑप्शन है, यहाँ पर एक सीन्स के टू इमेजेस हैं। सो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो सीन में कौन सी इमेज रखना चाहते हो। देन अगर आपको ये इमेजेस डाउनलोड करनी है, जैसे हम चाहते हैं इन इमेजेस को डाउनलोड करना, सो इसके लिए आपको स्क्रीन को थोड़ा सा प्रेस करना है। जो भी इमेज आप डाउनलोड करना चाहते हैं देन आपको डाउनलोड इमेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा डाउनलोड इमेज। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आपकी इमेज यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। सो इस तरीके से मैं वन बाय वन करके सभी इमेजेस डाउनलोड कर लेती हूँ और आपकी जितनी भी स्टोरी है आप इसी तरीके से अपनी फुल स्टोरी की सभी इमेजेस जनरेट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। और यहाँ पर आप इन्हें स्क्रीन को थोड़ा सा प्रेस करेंगे और डाउनलोड इमेज पर क्लिक करके इमेज को डाउनलोड कर लेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर कहीं भी इमेज डाउनलोड करने का ऑप्शन नज़र नहीं आता है। इसके बाद आपके पास जैसे ये इंग्लिश में स्टोरी है तो आप अगर हिंदी लैंग्वेज में स्टोरी क्रिएट करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले अपनी स्टोरी को कॉपी कर लेना है। जैसे मैंने ये चैट जीपीटी से स्टोरी जनरेट की हुई है। देन यहाँ पर आपको गूगल ब्राउज़र पर टाइप करना है इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट। तो यहाँ पर हम इसे ट्रांसलेट कर लेंगे गूगल की मदद से। यहाँ पर हम स्टोरी को पेस्ट कर देंगे और आपकी स्टोरी यहाँ पर ट्रांसलेट होकर आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी स्टोरी ट्रांसलेट हो चुकी है। अब आपको हिंदी वाली स्टोरी को यहाँ से कॉपी कर लेना है। सो यहाँ पर जैसे आप इसे कॉपी करेंगे तो आपकी जो स्टोरी है वो हिंदी में है जनरेट होएगी। सो आपको हिंदी वॉइस की ज़रूरत पड़ेगी। सो यहाँ पर हम इसे कॉपी कर लेते हैं और हम इसे एआई वॉइस में कन्वर्ट करेंगे। सो यहाँ पर इस तरीके से मैंने कॉपी कर लिया है और मैं आपको फ्री एआई वेबसाइट बताती हूँ। इसका नाम है TTS maker AI website. इस वेबसाइट में आप बिल्कुल फ्री में जितनी चाहे उतनी यहाँ पर आप अपनी टेक्स्ट से वॉइस जनरेट करा सकते हो बिल्कुल फ्री में। यहाँ पर आपको अपनी स्क्रिप्ट को पेस्ट कर देना है। यहाँ पर आपकी जो भी स्टोरी है यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। सो यहाँ पर मैं अपनी स्टोरी को पेस्ट कर देती हूँ और यहाँ पर आप अपनी स्टोरी में पोज रखना चाहते हो तो आप यहाँ पर पोज भी रख सकते हो। सो यहाँ पर मैं स्टोरी को पेस्ट कर देती हूँ। देन आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, इंसर्ट पोज का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर अगर आप अपनी ही स्टोरी में पोज रखना चाहते हो, यानी थोड़ा सा ह्यूमन लाइक जैसे ये पोज होता है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर मैं आपको शो करा देती हूँ। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर हम चार सेकंड का पोज ऐड कर देते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से हमारी फुल स्क्रिप्ट में ये पोज लग चुका है। सो अब हम करेंगे इसे वॉइस में कन्वर्ट। सो इसके लिए सबसे पहले आपको लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है। सो इस तरीके से ये मैंने है अपनी स्क्रिप्ट को पेस्ट कर दिया है और पोज भी यहाँ पर ऐड कर दिया है। देन लैंग्वेज हम हिंदी सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हिंदी लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेंगे। देन वॉइसेस यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेंगे। सो ये वाली वॉइस मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ। देन आपको ये नंबर यहाँ पर ऐड करना है same to same seven three five one. Then यहाँ पर हम वेरीफाई कर लेंगे। देन यहाँ पर कन्वर्ट पर क्लिक करेंगे और आपकी वॉइस यहाँ पर जनरेट होकर आ जाएगी। अब आपको इस वॉइस को कर लेना है डाउनलोड। सो यहाँ पर हम इसे प्ले करके सुनकर देख लेंगे वॉइस। यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री में वॉइस जनरेट होकर मिलती है। ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है। सो यहाँ पर हमने ये वॉइस जनरेट कर ली है। देन यहाँ पर हम डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर है डाउनलोड वॉइस फाइल, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और वॉइस को हम डाउनलोड कर लेंगे। सो यहाँ पर हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है। अब हम अपनी इमेजेस को वीडियो में कन्वर्ट करेंगे। सो इसके लिए आपको लूमा लैब्स एआई वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देन ट्राई नाउ पर हम क्लिक करेंगे और इसे हम गूगल से साइन अप कर लेंगे। साइन इन विथ गूगल पर क्लिक करेंगे, गॉट इट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इमेज का ऑप्शन नज़र आ जाएगा, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ से हम इमेज सेलेक्ट करेंगे, जिस भी इमेज को हम वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं। देन यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर प्रॉम्प्ट डाल देना है। यहाँ पर मैं वॉकिंग लिख देती हूँ क्योंकि मैं अपने करेक्टर से वॉकिंग कराना चाहती हूँ। सो यहाँ पर मैंने वॉकिंग लिख दिया है। देन हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपकी वीडियो यहाँ पर जनरेट होकर आ जाएगी। ये जो लूमा लैब्स एआई वेबसाइट है अब ज़्यादा टाइम नहीं लगा रही है आपकी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए। सो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी इमेज जो है वीडियो में कन्वर्ट हो चुकी है। सो आपको वन बाय वन करके सभी इमेजेस को इसी तरीके से वीडियो में कन्वर्ट कर लेना है। सो यहाँ पर मैंने इसे वीडियो में कन्वर्ट कर लिया है। सो यहाँ पर मैं वन बाय वन करके अपनी सभी इमेजेस को वीडियो में कन्वर्ट कर लेती हूँ। यहाँ पर मैं इस करेक्टर से भी वॉकिंग कराना चाहती हूँ। सो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप हमारी वीडियो यहाँ पर जनरेट होकर आ चुकी है। बहुत ही बढ़िया वीडियो यहाँ पर जनरेट होकर हमें मिली है। देन आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। सो यहाँ पर इस तरीके से ये जो इमेजेस हैं ये सभी मैंने वीडियोस में कन्वर्ट कर लिए है। देन आपको हर एक वीडियो के नीचे डाउनलोड का ऑप्शंस मिल जाएगा, आपको यहाँ से वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। सो यहाँ पर आपके पास वीडियोस आ चुकी हैं, वॉइस आ चुकी है। इसके बाद आपको करनी है वीडियो की एडिटिंग। सो इसके लिए मैं वी एन एप्लीकेशन का यूज़ करूँगी। यहाँ पर वी एन एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। आप चाहे तो किसी और एप्लीकेशन का भी यूज़ कर सकते हो वीडियो की एडिटिंग के लिए, जो भी आपको बेस्ट लगे। यहाँ पर हम न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से हम सभी वीडियोस क्लिप सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर मैं सभी वीडियोस क्लिप सिलेक्ट कर लेती हूँ। ऐड ऑडियो पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ऑडियो ऐड कर लेंगे जो हमने T T S maker A I website से जनरेट की है। सो यहाँ पर मैं ऑडियो ऐड कर लेती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑडियो आ चुकी है। देन यहाँ पर हम सही के निशान पर टिक करेंगे और यहाँ पर आपकी ऑडियो ऐड हो जाएगी। देन आपको ऑडियो को प्ले करके सुनकर देख लेना है। इसके बाद आपको क्लिप्स को एडजस्ट कर लेना है और यहाँ पर बीच बीच क्लिप में यहाँ पर प्लस का जो और आइकन आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको अपनी वीडियोस में ट्रांजैक्शन का यूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर आपका सीन जब चेंज होएगा आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे सीन चेंज हो रहा है। सो यहाँ पर आपको प्लस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर ट्रांजैक्शन का यूज़ कर लेना है। सो यहाँ पर हम ये जो लास्ट में इनपुट एंटर पर क्लिक करना है और यहाँ पर ये जो लास्ट वाला पार्ट है इसे हम डिलीट कर देंगे। देन यहाँ पर हम ट्रांजैक्शन का यूज़ करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप ट्रांजैक्शन का यूज़ कर ले, एनिमेशन का यूज़ कर ले अपनी वीडियो में। तो इस तरीके से हमने ट्रांजैक्शन का यूज़ कर लिया है सभी वीडियोस क्लिप में। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके के ट्रांजैक्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो यहाँ से आप ट्रांजैक्शन का यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियो को और भी ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए। और यहाँ पर हमने ये जो है ऐड कर लिया है। देन आपको यहाँ पर क्लिक करना है और वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है।
So I hope you like this video. If you like this video so please like, share and subscribe this channel. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।